आज की इस वीडियो में हम भवानी प्रसाद मिश्र जी का जीवन परिचय देखेंगे। तो भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म सन 1913 में मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के टिकरिया ग्राम में हुआ था। रचनाएं देखेंगे, सतपुड़ा के जंगल और सन्नाटा इनकी दो प्रमुख रचनाएं हैं। भवानी प्रसाद मिश्र जी का जीवन परिचय देखने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि अभी तक अगर आपने गद्य साहित्य के ये दसों लेखक परिचय और पद्य साहित्य के ये बीसों कवि परिचय इनके वीडियो नहीं देखे हैं तो हमने प्लेलिस्ट बना करके डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, देख लेना। भाव पक्ष देखेंगे। भवानी प्रसाद मिश्र की कविता हिंदी की सहज लय की कविता है। इस सहजता का सीधा संबंध गांधी के चरखे की लय से भी जुड़ता है, इसीलिए उन्हें कविता का गांधी भी कहा गया है। मिश्र जी की कविताओं में बोलचाल के गद्यात्मक से लगते वाक्य विन्यास को ही कविता में बदल लेने की अद्भुत क्षमता है। इसी कारण उनकी कविता सहज और लोक के अधिक समीप है। मिश्र जी जिस किसी विषय को उठाते हैं उसे घरेलू बना लेते हैं। आंगन का पौधा, शाम और दूर दिखती पहाड़ की नीली चोटी भी जैसे परिवार का एक अंग हो जाती है। तो ये है मिश्र जी का भाव पक्ष। अब हम यहाँ पर कला पक्ष देखेंगे। नई कविता के दौर के कवियों में मिश्र जी के यहाँ व्यंग और क्षोभ भरपूर है, किंतु वह प्रतिक्रिया परक न होकर सृजनात्मक है। गांधीवाद पर आस्था रखने के कारण उन्होंने अहिंसा और सहनशीलता को रचनात्मक अभिव्यक्ति दी है। तो ये है भवानी प्रसाद मिश्र जी का कला पक्ष। अब हम यहाँ पर साहित्य में स्थान देखेंगे। भवानी प्रसाद मिश्र नई कविता के प्रमुख कवि हैं। साहित्य के क्षेत्र में भवानी प्रसाद मिश्र को साहित्य अकादमी मध्य प्रदेश शासन का शिखर सम्मान भी मिला है। तो ये है भवानी प्रसाद मिश्र का साहित्य में स्थान। इस प्रकार आपको इनका जीवन परिचय, रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान अच्छी तरह से नोट कर लेना है, याद कर लेना है। परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण है। और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे टोटल एनसीईआरटी कोचिंग YouTube channel को।